सलमान, शारुक, आमीर और अक्षे के साथ आजे दिवगन जी या ये सभी सितारे बोल्व इंडस्टी के जाने माने सूपर स्टार कहला जाते हैं और इन सभी सितारों की तगड़ी फैन फॉलिंग मानी जाती है आज आलम ऐसा है कि ये सभी सितारे एक फिल्म में काम करने के लिए करूरों रुपे की फीस मांग करते हैं लेकिं दोस्तों कि आप जानते हैं ये पांचों सितारों को अपनी डैवी फिल्म में काम करने के लिए कितने पैसे दिये गे थे इसी बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं आज हम आपको बताने वाले हैं सल्मान खान, शारुच खान, आमिर खान, अक्शिर गुमार और अजिर दयूगए उनको अपने डेवे फिल्म के काम करने के लिए कितने रुपे दिये गिए थे सबसे पहले बात करेंगे भाईजान सल्मान खान की तो भाईजान सल्मान खान की पहली डवी फिल्म थी बीवी हो तो ऐसी हाला कि ये फिल्म फ्लॉप सावित हुई थी लेकिन सल्मान खान को इस फिल्म में काम करने के लिए 90,000 रुपे की फीज दी गे दी इसके साथी शारुख खान की बात करें तो शारुख खान की पहली डेविफ फिल्म थी दिवाना और दिवाना फिल्मे काम करने के लिए मेकरस ने शारुख खान को 3 लाक रुपे की फीज दी थी आज शारुख खान एक फिल्म में काम करने के लिए 40-45 क्रोन रुपे की फीस की मांग करते हैं हलाकि इस समय शारुख खान फिल्मों से दूरी बनाये हुए हैं और जीरो के बाद शारुख खान के अगले प्रोजेक्ट का फैंस भी काफी बेसबरी से निजार कर रहे हैं की फीस दी गई थी आज आलम ऐसा है कि आमिर खान को एक फिल्म में काम करने के लिए मेकर 40 क्रोन रुपे की फीस देते साथी प्रोफिट में भी आमिर खान का हिस्सा होता है इसके साथी बॉलिवर के खिलारी कहे जाने वाले अक्षे कुमार की बात करें तो अक्षे कुमार की डेवी फिल्म थी सोगंद फिल्म में काम करने के लिए अक्षे कुमार को 6 लाग रुपे की फीस दे गई थी इसके अलावा अजे दोगन की बात करें तो अजे दोगन की पहली ब्लोगबस्टर फिल्म थी फूल और काटे या फूल और काटे अजे दोगन की डेवी फिल्म थी और ये फिल्म सूपर डूपर हिट साबित हुई थी और अज़े दोगन को इस फिल्म में काम करने के लिए 5 लाक रुपे की फीज दे गई थी फिल्म के अच्छा रेक्शन होने के बाद अज़े दोगन को और भी रकम दे गई थी और आज अज़े दोगन एक फिल्म में काम करने के लिए 20 से 25 करोड़ रुपे की मांग करते हैं और मेकर्स उनकी इस मांग को खुशी खुशी पूरा भी कर देते हैं सल्मान खान आमीर खान जहां अपने फिस के लावा प्रोफिट का हिस्सा भी मांगते हैं वहीं दूसरी और अक्षे कुमार शारु खान अरज दगन की भी तगडी फिस मानी जाती है और इस सभी सितारों की फिल्में बॉक्स उस पर रिलिस होते ही करोड़ो रुपे की कमाई भी करती है